Hello everyone, I am audible to everyone. आज की डेट है 16 अगस्त 2023। आइए शुरुआत करते हैं आज के Current Affairs की। Good morning, good morning everyone, कैसे हैं? आवाज अभी आ रही होगी। चलो आज मेजर आर्टिकल्स देखते हैं कौन-कौन से हम डिस्कस करने वाले हैं। पांच प्रीलिम्स के लिए आर्टिकल जो मैंने सेलेक्ट किए हैं। पहला, एक सुप्रीम कोर्ट की, एक हाई कोर्ट की सॉरी वर्डिक्ट आई है, इसके बारे में हम समझेंगे। यहां पर बात हो रही है मुदुमलाई के आसपास आपको एक एरिया देखने को मिलता है जहां पर लगभग 495 फैमिलीज रह रही थी। तो इसमें हम बहुत सी चीजें समझने की कोशिश करेंगे। इंपॉर्टेंट एरिया है, यहां पर वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट आपका मिलता है तो काफी क्रुशियल हो जाता है। इसके बारे में हो सकता है यूपीएससी आपसे क्वेश्चन पूछ ले, तो यहां पर इस आर्टिकल को कवर करेंगे। Then second article, एक स्कीम गवर्नमेंट ने कहीं ना कहीं लॉन्च की है। अ, आपको इस स्कीम के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट पता होना चाहिए। ऑल्दो विश्वकर्मा जयंती पे इसे लॉन्च किया जाएगा, बट क्योंकि नाम यहां पर लिया है तो इस स्कीम के बारे में थोड़ा बहुत जो हमें पता है, यहां पर जो प्रधानमंत्री ने अपने भाषण में कहा है उसके बारे में हम यहां पर समझेंगे। Then Kaveri river, इससे रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट इशू है जो हमें पता होना चाहिए, इसको हम थोड़ा सा और डिटेल में डिस्कस करेंगे। लास्ट यहां पर लिबिया की लोकेशन जानेंगे एंड विंडफॉल टैक्स ये क्या होता है इसके बारे में समझेंगे। तो पहला आर्टिकल एनवायरनमेंट का है, दूसरा article if we talk about government governance या पॉलिटी से रिलेट कर सकते हो, second article polity plus geography, third article map की लोकेशन, सॉरी फोर्थ आर्टिकल मैप की लोकेशन एंड फिफ्थ इकोनॉमी। तो ये पांच आर्टिकल आज हम डिस्कस करने वाले हैं। Starting with the first article, यहां पर आपसे बात की जा रही है मुदुमलाई नेशनल पार्क के बारे में। सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए मुदुमलाई है कहां पर लोकेटेड। हाँ जी, इसको याद रखना, जहां पर आपका ये एक ऐसा एरिया है जहां पर आपका वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट आपस में मिलते हैं, वेस्टर्न और ईस्टर्न घाट आपस में मिलते हैं। यहां पर आपको टॉल ग्रासेस देखने को मिलते हैं। क्या मिलेंगी? Tall grasses. इन्हें अक्सर टॉल ग्रासेस को क्या कह देते हैं हम? Elephant grass. ज्यादातर अगर हम इस एरिया को देखें तो आप ये कह सकते हो कि ये एक तरह का ट्रॉपिकल ग्रासलैंड है।
क्या है? ट्रॉपिकल ग्रासलैंड वाला एरिया है। इस एरिया में पेड़ पौधे किस तरह के मिलते हैं? तो टीक वुड आपको मिल जाएगी, रोज वुड मिल जाएगी आपको, तो कुछ इस तरह के प्लांट्स आपको देखने को मिल जाते हैं। अगर मुद्दुमलाई एरिया की बात की जाए तो यहां पर एक चीज जो आपको याद रखनी है, यहां पर आपको एलिफेंट भी देखने को मिलते हैं, लियोपर्ड्स भी देखने को मिलते हैं। लास्ट सेंसस जो हुआ था टाइगर सेंसस, उसके अकॉर्डिंगली यहां पर 33 टाइगर्स देखने को मिलते हैं, तो टाइगर्स भी हैं इस एरिया में। तो ये मेजर एनिमल्स हैं जो आपको देखने को मिलते हैं। वैसे स्लॉथ डियर्स, बियर्स और आ, बाकी चीजें भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी। तो मुद्दुमलाई वाला एरिया के बारे में ये चीजें तो आपको पता होनी चाहिए। अब यहां एक चीज आती है, जब भी हम कंजर्वेशन के बारे में बात करते हैं तो उसके अंदर एक चीज आपको पढ़ाई जाती है, ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट। ये मेंस के पर्सपेक्टिव से आपको बता रहा हूं, ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट। अब एक चीज बताओ, सबसे बड़ा रीजन क्या है ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट का? One of the reason is आप बहुत ज्यादा क्लोज रहते हैं, प्रॉक्सिमिटी बहुत ज्यादा है आपकी किसी प्रोटेक्टेड एरिया से। अब ये जो गांव है ना, जिसके बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूं, कंटेक्स्ट हम देखेंगे। इस गांव के आसपास भी आपको ये देखने को मिलता था कि भाई 400-500 परिवार रहता था और प्रॉपर फेंसिंग वगैरह कर रखी थी, बट इस एरिया में बहुत बड़े बड़े जानवर मिलते हैं। जैसे अगर हाथी की बात की जाए तो हाथी के लिए, एलिफेंट के लिए ये कॉरिडोर है जो वेस्टर्न घाट को ईस्टर्न घाट से कनेक्ट करता है। उसके अलावा यहां पर आपको टॉप एनिमल्स में जैसे टाइगर्स देखने को मिल जाते हैं। तो यहां बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी है कि ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट आपको देखने को मिले। तो जब कोई पर्सन बहुत ज्यादा क्लोज रहता है प्रोटेक्टेड एरिया के, उस समय आप देख सकते हैं कि ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट इंक्रीज होते हैं। अब इसके कुछ नेगेटिव्स हैं। नेगेटिव्स क्या हैं? सबसे पहले तो अगर आप देखें, ह्यूमन लाइफ को आप डेंजर में डाल रहे हैं। अब किसी पर्सन की जान भी जा सकती है, हो सकता है कि हैंडीकैप हो जाए या कोई बहुत ज्यादा बड़ी इंजरी हो जाए, तो ये चीजें आपको देखने को मिल सकती हैं। ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट में सबसे पहली तो ह्यूमन लाइफ डेंजर में आती है। दूसरी चीज, अब जब भी ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट आता है तो बेजबान बेजुबान जानवर जो है, बेकसूर जानवर जो है, उसकी डेथ हो सकती है। क्योंकि देखिए, अगर कोई इंसान मरेगा तो उसके बाद क्या होगा, लोग इकट्ठा होंगे, लाठी भाला लेके उस जानवर को मारने की कोशिश करेंगे। तो यहां पर एनिमल के ऊपर भी नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। दूसरी चीज। तीसरी चीज, हमेशा ये जानवर डिस्ट्रेस में रहेंगे।
डिस्ट्रेस का मतलब भाई ह्यूमन सेटलमेंट से वो हमेशा दूरी बना के रखना चाहते हैं, बट क्योंकि हम ह्यूमंस इनके एरिया में इंक्रोच करते हैं तो कई बार ये क्या आ जाते हैं, थोड़ी डिस्ट्रेस में आ जाते हैं कि ह्यूमंस के साथ ये इतना इंटरेक्ट करना पसंद नहीं करते हैं। अब डिस्ट्रेस में आएंगे तो इससे इनकी जो लाइक आप ये कह सकते हैं बर्थ साइकिल है, जैसे रिप्रोडक्टिव साइकिल जो है उसके ऊपर नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। और इसके कारण आप क्या देखते हैं, मतलब ये जो डिस्ट्रेस आया इसके कारण क्या देखते हैं कि इनकी रिप्रोडक्टिव जो पावर है, मतलब रिप्रोडक्शन जो प्रोसेस है वो स्लो डाउन हो जाएगा। अब रिप्रोडक्शन स्लो डाउन होगा तो इस एरिया में जो पॉपुलेशन है कुछ स्पेसिफिक जानवर्स की, कुछ स्पेसिफिक एनिमल्स की, वो कम होने लगती है। उसके साथ साथ यहां पर फ्रिक्वेंटली आपको एक और प्रॉब्लम देखने को मिलती है। अब जैसे ह्यूमन सेटलमेंट है, गवर्नमेंट चाहेगी, मतलब 500-700 फैमिली रह रही हो चाहे, बट गवर्नमेंट चाहेगी कि उस एरिया में डेवलपमेंट आए, तो फ्रिक्वेंटली कनेक्टिविटी के लिए, उनके सुविधाओं के लिए, जैसे हॉस्पिटल छोटा मोटा बनाना या स्कूल बनाना, ऐसी चीजें की जाएंगी तो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स आएंगे, तो इससे जो पेड़ हैं उनके ऊपर भी नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। तो ये चीजें यहां पर नेगेटिव आपको देखने को मिलता है ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट में। और मेन रीजन इसके पीछे क्या रहता है, कभी भी किसी प्रोटेक्टेड एरिया के पास ह्यूमन सेटलमेंट का देखा जाना, ये वन ऑफ द मेजर कारण है जिसकी वजह से ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट आपको होता हुआ दिखाई देता है। अब यहां पर सुप्रीम कोर्ट ने एक बात कही है, सॉरी हाई कोर्ट ने एक बात कही है कि भाई जानवरों को भी free from fear and distress ऐसा रहने का अधिकार है, दे हैव द राइट कि भाई वो अपनी आजादी से अपने बिना किसी डर के रह सके, ऐसा उन्हें यहां पर मतलब आप ये कह सकते हैं कि राइट है। तो इसको मद्रास हाई कोर्ट ने कहीं ना कहीं सैंक्शन किया है और ये कहा गया कि भाई अब जितने भी लोग यहां पर रह रहे हैं उनको सभी को 15 लाख रुपए का आप कंपनसेशन देंगे। कंपनसेशन कहां से आएगा? कहते हैं जी कैंपा फंड से आएगा। कैंपा फंड क्या है? कंपल्सरी एफॉरेस्टेशन का जो आपका फंड है उसका लाइक जो भी पार्ट बनेगा यहां पर ये इन लोगों को, इन विलेजर्स को दिया जाएगा जो कि कहां पर रह रहे हैं, थेंगू वाला जो एरिया है, थेंगू एरिया है जो मुदुमलाई के पास ही है टाइगर रिजर्व के, उस एरिया के लोगों को मिलेगा। Now let us talk about इस एरिया के बारे में, बट एक बार इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए। With the reference to Indian law about wildlife protection, consider the following statement. Wildlife animals are the sole property of government. When a wild animal is declared protected, such animal is entitled for equal protection whether it is found in the protected area or outside. Apprehension of the protected wildlife animal become a danger to human life is sufficient ground for the capture or killing. जल्दी से इस क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट कीजिए, जल्दी से। हाँ जी, दोनों ही करनी है, दोनों ही चीजें आपको करनी चाहिए।
अब देखो वाइल्ड एनिमल्स गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है, बिल्कुल सही है, गवर्नमेंट के अलावा आप और किसी के पास नहीं देखते इसे। अगर बात की जाए यहाँ पर प्रोटेक्टेड एरिया की, तो यस, चाहे लाइक कोई एनिमल बाहर भी हो उसके लिए यहाँ पर ये प्रावधान सेकंड भी आपका करेक्ट है। थर्ड आपका गलत है, सिर्फ और सिर्फ कि भाई वो डेंजर बन चुका है ह्यूमन लाइफ के लिए, इस बेसिस पे आप किसी जानवर को नहीं मारते हैं। तो ये चीजें आपको याद रखनी है। ये तीन स्टेटमेंट्स थी। Now if we talk about इस पर्टिकुलर विलेज के बारे में, तो यहाँ पर आपको बहुत सी चीजें देखने को मिलती हैं, जैसे आपको tiger, elephant, leopard, sloth bears, wild dog जिसका नाम ढोल है, हाइनास, ब्लैक बक, फिर और भी बहुत से जैसे माउस डियर जैसी प्रजातियां यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। One of the rare confluence, मतलब आप लैंडस्केप में से इसको एक देखते हैं जहां पर वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट आपका मर्ज कर रहा है। लास्ट टाइगर सेंसस के अकॉर्डिंगली यहाँ पर 33 टाइगर्स देखने को मिले थे एंड कंप्लीटली फेंस्ड है ये एरिया, जहां पर मतलब आप ये मान के चले 500 एकड़ जमीन इन फैमिलीज के पास है जो इस पे खेती कर रही है। अब ये रेगुलर आपका माइग्रेटरी कॉरिडोर है एलिफेंट्स के लिए, तो जिसकी वजह से यहाँ पर हाई कोर्ट ने कहा कि भाई इस एरिया में से आप विलेजर्स को बाहर निकालिए और इस एरिया को प्रोटेक्ट कीजिए। तो यहां पर आपको इस एरिया के बारे में इतना याद रखना था। अब यहां कहा गया कि भाई एक फंड के बारे में बात की गई है, that is compensatory afforestation fund management and planning authority. ये कैंपा जो है, कैंपा फंड, इसके थ्रू ये 75 करोड़ रुपए इन लोगों को दिए जाएंगे। अब यहां आपको पता होना चाहिए कि कैंपा फंड आया कहां से और क्यों। मान लीजिए ये एक फॉरेस्ट एरिया है, ये एक फॉरेस्ट एरिया है। अब मेरी कंपनी है एक्स वाई जेड, मेरी कंपनी का नाम है एक्स वाई जेड। इस कंपनी ने इस एरिया को अक्वायर करना है। इस एरिया का आप एरिया मतलब लगा लीजिए 20 एकड़ के आसपास है ये जमीन, मैंने इसे अक्वायर करना है। अब यहां पर मुझे क्या करना होगा, मेरे को यहां पर सरकार को पैसे पे करने होंगे। I have to pay money to the government. जहां पर इनका काम क्या होगा कि सेम जितना यहां पर मैंने फॉरेस्ट डिस्ट्रॉय किया है, सेम फॉरेस्ट कहीं ना कहीं आप और बना सकें, इसके आसपास भी हो सकता है, कहीं और भी हो सकता है। एग्जाम्पल देता हूं, अंडमान एंड निकोबार में हम जंगल काट रहे हैं ग्रेट निकोबार प्रोजेक्ट के लिए, बट उसके लिए कंपल्सरी एफॉरेस्टेशन हो रही है हरियाणा में। तो you can compensate at any, मतलब any place in India, within India आप कहीं भी कंपनसेट इसे कर सकते हो। अब यहां पर 20 एकड़ मैंने लिया था, तो 20 एकड़ जमीन प्लस उस जंगल को उगाने की जो कीमत होगी that I have to pay. जो एफॉरेस्टेशन के लिए लोगों की डिप्लॉयमेंट या प्लांट के सीड्स वगैरह खरीदना, ये सभी के लिए पैसा यहां पर मैं पे करूंगा, मेरी कंपनी पे करेगी, जिसका नाम है एक्स वाई जेड।
अब ये पहली चीज हुई। दूसरी चीज यहां पर आती है, अगर मान लीजिए ये एरिया जहां पर मैं, जैसे हरियाणा है, अगर मैंने हरियाणा की कोई ऐसी जमीन देखी जो ज्यादा उपजाऊ नहीं है, तो उस केस में यहां पर इसे आप डबल कर दीजिए, यानी कि 40 एकड़ मेरे को जमीन देनी पड़ेगी। तीसरी बात कहते जी इसमें से मैक्सिमम फंड जो है that will go to the state government, यानी कि 90% जो फंड है that will be going to the state government और 10% जो फंड है that will be going to the centre government. तो ये इसके मेजर प्रोविजन है, प्रावधान है जो आपको पता होना चाहिए, एटलीस्ट इतना तो पता होना चाहिए। और यहां पर इस अथॉरिटी की बात की जाए तो ये एक स्टैट्यूटरी अथॉरिटी है। अब यहां पर इसके बारे में आपको कुछ चीजें पता होनी चाहिए। इसे स्टैब्लिश किया गया था 2004 में। इसके तहत हम ये करना चाहते हैं कि भाई इंडिया के अंदर हम एफिशिएंटली, इफेक्टिवली और ट्रांसपेरेंटली जो अमाउंट आ रही है फॉरेस्ट डेवलपमेंट के लिए, उसे मतलब कोई भी लैंड अगर आप डाइवर्ट करें ना नॉन फॉरेस्ट एक्टिविटी के लिए, वहां से जो पैसा आ रहा है उसे एफिशिएंटली हम यूज कर सके, इसके ऊपर हमारा फोकस है। ज्यादातर केसेस में ये एफॉरेस्टेशन और उसकी रीजनरेशन, फॉरेस्ट के रीजनरेशन के अंदर इस फंड को हम यूटिलाइज करते हैं। और ये फंड किसके अंडर आता है? मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट के अंडर आता है। ये फंड किसके अंदर आता है? मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट के अंडर आता है। अब यहां पर एक चीज याद रखना, ये जो फंड से पैसा आएगा, 75 करोड़ आएगा, ये एक ऑर्गेनाइजेशन को दिया जाएगा, इसका नाम है एनसीटीए। जल्दी से बताइए ये क्या है? National tiger conservation authority, national tiger conservation authority. अब नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि 2005 में ये ऑर्गेनाइजेशन बनी थी। अब इसको बनाने के पीछे कारण क्या था? देखिए, मिसिंग टाइगर एक रिपोर्ट पब्लिश हुई थी, एक न्यूज़पेपर में आर्टिकल पब्लिश हुआ था, जहां पर राजस्थान के एक टाइगर रिजर्व में लोग जाते हैं ट्रैकिंग करने, वहां पर उन्हें कोई टाइगर नहीं मिलता है, तो वहां से मिसिंग टाइगर स्टार्ट हुआ। तो टाइगर टास्क फोर्स, इसकी रिकमेंडेशन के बेसिस पे नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी को बनाया गया था, जो प्रोजेक्ट टाइगर को आपके हैंडल करता है। एंड इवन आज की बात करें तो आज की डेट में जो प्रोजेक्ट चीता है, रीइंट्रोडक्शन ऑफ चीता है, उसको भी यही आपकी मतलब जो ऑर्गेनाइजेशन है हैंडल कर रही है। अब इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो इसको ये 75 करोड़ रुपए दिए जाएंगे। इसको फर्दर 2 महीने के अंदर अंदर ये पैसा ट्रांसफर करना होगा Tamil Nadu principal chief conservation of forest को। अब यहां पर इसके पास जब पैसा जाएगा, कंजर्वेटर के पास जब पैसा जाएगा, इसको यह कहा गया कि आपने उस 2 महीने के बाद, मतलब अभी पैसा कैंपा के पास से किसके पास जाएगा, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के पास, इससे पर्टिकुलर इस कंजर्वेटर फॉरेस्ट प्रिंसिपल के पास जाएगा और इससे विलेजर्स को मिलेगा 10 अक्टूबर तक। मतलब यहां पर कोर्ट ने कंप्लायंस के लिए डेडलाइन एक सेट कर दी है कि 10 अक्टूबर तक पैसा देना होगा। तो इन टोटल इस आर्टिकल में आपको इतना ही याद रखना था। कोई डाउट है?
हाँ, मद्रास हाई कोर्ट आपका कॉमन हाई कोर्ट ही है। मद्रास प्रोविंस हुआ करती थी ना, तो तमिलनाडु हाई कोर्ट की जगह उसका नाम मद्रास ही रखा हुआ है। अब थोड़ी बहुत अगर यहां पर देख लेते हैं लोकेशन भी, कैंपा फंड वगैरह हमने नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी देख ली। ये है आपका मुद्दुमलई वाला एरिया, इसके ऊपर ये वाला जो पार्ट देखने को मिल रहा है ये बांदीपुर है। थोड़ा सा आप इस साइड चले जाएंगे ये वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। देन ये पूरा आपका नीलगिरी फॉरेस्ट डिवीजन है, ये नीलगिरी फॉरेस्ट वाला पार्ट ही आ गया यहाँ पर भी। तो ये पूरा एरिया आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। यूपीएससी ने पहले थोड़े साल पहले इसके बारे में कुछ पूछा हुआ है, क्वेश्चन इस पर्टिकुलर एरिया के बारे में पूछा हुआ है। तो इस एरिया के बारे में इतना जानना था, किसी को कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं। हाँ, सुंदरबन में भी दिखते हैं। हाँ जी, कोई डाउट हो आप पूछ सकते हैं। क्लियर, ओके। नेक्स्ट, अभी प्रधानमंत्री जी ने स्पीच दी थी रेड फोर्ट पे। अब इस स्पीच में उन्होंने कुछ बात कही, उन्होंने कहा विश्वकर्मा योजना के बारे में हम कुछ शुरुआत करने वाले हैं। अब ये योजना है क्या? विश्वकर्मा अगर बात करें हिंदू मैथोलॉजी के हिसाब से, he is the supreme creator. मतलब आप ये मान के चलें कि सृष्टि में जो आप बड़ी बड़ी चीजें देखते हैं, जैसे इंद्र का वज्र हो गया या लंका का बनना हुआ, ये सभी चीजें किसने करी थी? विश्वकर्मा जी ने बनाई थी। मतलब दुनिया में सबसे बड़े जो क्रिएटर हैं, मींस मींस किसी चीज आप आर्किटेक्चर कह लीजिए या सिविल इंजीनियर कह लीजिए, वो यही हैं। अब इनके ऊपर विश्वकर्मा डे के ऊपर हम एक योजना स्टार्ट करने वाले हैं, दैट इज विश्वकर्मा योजना। इसमें हमारा जो फोकस रहेगा स्पेशली रहेगा ओबीसीज के ऊपर, अदर बैकवर्ड क्लास के ऊपर, जहां पर हम ये फोकस कर रहे हैं कि भाई जो भी अलग अलग ट्रेडिशनल आप ये कह सकते हैं वर्क स्पेस में वर्क कर रहे हैं, यानी क्राफ्टमैन हैं जो, इन सबको इस स्कीम के अंडर कवर किया जाएगा। Means we will provide some like support to them. इसमें आप सुनार भी देख सकते हैं, लोहार भी देख सकते हैं, लाइक बार्बर भी देख सकते हैं, मतलब बहुत वाइड वैरायटी ऑफ लोगों को इसमें कवर किया जा रहा है। तो सबसे पहले तो आपको इस स्कीम के बारे में पता होना चाहिए था। अब यहां पर कुछ इस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं आपको स्कीम्स के बारे में। Who among the following can join the new uh, sorry National Pension Scheme NPS? Resident Indian citizen only, person of age from 21 to 55 only, all state government employee joining the services after the date of notification of uh, by the respective state government, all central government employee including those armed forces में है और जिन्होंने 1 अप्रैल 2004 के बाद इसे ज्वाइन किया।
हाँ जी, जल्दी से, कौन कौन ज्वाइन कर सकता है नेशनल पेंशन स्कीम को? अब यहां पर अगर आप बात करें नेशनल पेंशन स्कीम की, तो इसमें कहा जाता है कि भाई जो सेंट्रल गवर्नमेंट है इसने इसे इंट्रोड्यूस किया था जनवरी 1 2004 को। उसके बाद ये कहा गया था कि भाई स्टेट गवर्नमेंट जो अडॉप्ट करती है वो इसको लाइक उनके जो लाइक एम्प्लॉय हैं वो भी इसको ज्वाइन कर सकते हैं। बट बाद में इसमें कहा गया कि भाई एनी सिटीजन ऑफ इंडिया, चाहे वो रेजिडेंट हो या नॉन रेजिडेंट हो इंडिया का, बस उसकी एज ग्रुप होनी चाहिए आठ से अठारह से साठ साल के बीच में ही और she can join. तो यहां पर resident of Indian citizen only लिखा हुआ है, तो रेजिडेंट एंड नॉन रेजिडेंट दोनों ही कर सकते हैं, तो ये तो गलत हो गया टेक्निकली, थोड़ा सा मतलब यहां पर स्कोप छोड़ दिया। अब दूसरी भी स्टेटमेंट गलत हो गई क्योंकि 18 साल से स्टार्ट हो रहा है। तीसरी स्टेटमेंट अगर बात की जाए तो यस ये ज्वाइन कर सकते हैं। तो यहां पर ये नहीं कहा कि सिर्फ कौन कर सकते हैं, यहां पर आपने टेक्निकली करेक्ट जो स्टेटमेंट है आपको उसको चूज करना है। ये क्वेश्चन स्पेशली मैंने स्पेसिफिकली इसलिए ही चूज किया है बिकॉज आप यहां पर झट से ये देखेंगे रेजिडेंट ऑफ इंडियन सिटीजन, तो आपने यहां पर रेजिडेंट इंडियन सिटीजन देख के मोहर लगा दी ए पे, वो गलत है। यहां पर टेक्निकली करेक्ट आंसर इसका बनेगा सी ऑप्शन। कौन सा? सी ऑप्शन। तो ये चीज आपको यहां पे याद रखनी है। Now if you talk about scheme को स्टार्ट कब किया जाएगा, विश्वकर्मा जयंती पे स्टार्ट किया जाएगा। इसमें ओबीसी के ऊपर फोकस किया जाएगा, स्पेशली जो जैसे लॉन्ड्री वर्कर है, गोल्ड स्मिथ हैं, ब्लैक स्मिथ है, मतलब सुन, सुनार, लोहार, बार्बर, लॉन्ड्री वाले सभी को इसमें जोड़ा जाएगा। इसमें गवर्नमेंट स्पेंड करने वाली है लगभग पंद्रह हजार करोड़, ताकि इन्हें सपोर्ट प्रोवाइड किया जा सके, इनके बिजनेस को थोड़ा और ज्यादा इंप्रूव किया जा सके। इसके ऊपर हमारा फोकस होगा। इसके साथ साथ एक स्कीम के बारे में और आपको पता होना चाहिए, दैट इज स्वनिधि स्कीम, जहां पर जो जैसे वेंडर्स होते हैं ना, जैसे आपने अपने घर के आसपास देखा होगा सब्जी बेचने वगैरह जो लोग आते हैं, इनके लिए गवर्नमेंट ने कहा कि भाई हम एक साल के लिए एक शॉर्ट टर्म लोन इनके लिए अरेंज करेंगे, जहां पर इंटरेस्ट सब्सिडीज, सब्सिडाइज इंटरेस्ट मिलेगा आपको सात परसेंट का, अगर आप टाइमली पेमेंट करते हैं क्वार्टरली बेसिस पे। अब यहां पर अगर आप ऑनलाइन पेमेंट करते हैं तो लोगों को यहां पर सौ रुपए तक का और डिस्काउंट मिल जाएगा पेमेंट पे। एंड अगर टाइमली लोन किसी ने पे कर दिया तो उसको और बड़ा लोन मिल जाएगा। एंड खासकर यहां पर फोकस किया जा रहा है अर्बन एरिया के जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं उनके ऊपर।
अभी तक गवर्नमेंट ने इसमें पचास हजार करोड़ दिए हैं स्ट्रीट वेंडर्स को। तो इस स्कीम के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। इसमें मेजर फोकस ये है कि जो शहरों में जो जैसे स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं उनको कहीं ना कहीं एक डेफिनेट अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की जा सके ताकि उन्हें पॉवर्टी लाइन से ऊपर लाया जा सके। तो इसमें स्कीम में आपको यही याद रखना है। हाँ जी, स्कीम में आपको यही याद रखना है। कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं। इसमें ना आर्म्ड फोर्सेस जो है, आर्म्ड फोर्सेस को आप पेंशन वाली स्कीम याद रखना, ओल्ड पेंशन स्कीम वाली, उनको वो मिलती है। तो यहाँ पर आर्म्ड फोर्सेस इसलिए ठीक नहीं है। मतलब आर्म्ड फोर्सेस अगर आप बात करते हैं, अभी तो उनकी भी लाइक चेंज कर दी है पेंशन वगैरह, लगभग मेरे को ऐसा लग रहा है कि जो ये लाइक नई योजना स्टार्ट करी ना अग्निवीर, उसमें कुछ चेंजेस किए हैं, तो वहां पर शायद ये एप्लीकेबल ना हो अब। बट ये याद रखना कि आर्म्ड फोर्सेस में पहले प्रॉपर पेंशन मिलती थी। जयंत, मैं एक बार टॉपिक पढ़ा रहा था तो इस वजह से उसको मैंने वहां पर नहीं पढ़ा। अब जैसे मैंने देखा कि आपको इसके बारे में डाउट आ रहा है तो यहाँ पर मैंने बता दिया कि आर्म्ड फोर्सेस ये वर्ड यहाँ पर गलत है, तो यहाँ पर टेक्निकली करेक्ट यही स्टेटमेंट बनेगी सिर्फ। Is it clear? यहां तक कोई डाउट हो तो आप पूछ लीजिए। कोई डाउट है? चलो एक सवाल है मेरा आप सभी से, आप में से कोई मुझे ये बता सकता है कि ये जो कावेरी रिवर है कहां से ओरिजिनेट करती है? कावेरी रिवर आपकी कहां से ओरिजिनेट करती है, क्या आप बता सकते हैं? ब्रह्मगिरी से। अब कावेरी रिवर का डिस्प्यूट है। सबसे पहले हमें कावेरी रिवर के बारे में पता होना चाहिए। सबसे पहले इसके मैप को देख लेते हैं, उसके बाद बाकी चीजों को देखेंगे। ये कावेरी रिवर, कावेरी रिवर ये मेजरली आपकी फ्लो कर रही है एंड ये ड्रेन करती है कहां पे? ये ड्रेन करती है आपकी बे, ये इस साइड बे ऑफ बंगाल में। If you talk about यहां पर कुछ मेजर इसकी लाइक ट्रिब्यूटरीज हैं। सबसे पहली आपको पता होनी चाहिए, ये जैसे ये ट्रिब्यूटरी देखने को मिल रही है, इसका नाम है हेमावती। ये ट्रिब्यूटरी एक आती है आपकी, इसका नाम है शिमशा। क्या नाम है? सिमशा। उसके अलावा नीचे अगर हम बात करते हैं तो यहां पर आपको कबानी देखने को मिलती है, हरंगी देखने को मिलती है, स्वर्णवती देखने को मिलती है। फिर ये आपकी अमरावती आ गई, फिर ये आपकी भवानी रिवर आ गई। तो ये कुछ आपकी इसकी ट्रिब्यूटरीज रहती है। अब इसमें आपको मेजरली ये पता होना चाहिए कि लेफ्ट और राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज कौन सी होती है। ब्रह्मगिरी से ये ओरिजिनेट करती है, पोनी रिवर के नाम से भी जानी जाती है। इस रिवर की बात की जाए तो यहां पर आपको याद रखना है कि इसकी मेजर जो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी यानी ऊपर हाफ में आपको जो देखने को मिलती है, दीज आर, जैसे यहां पर आपको हेमावती देखने को मिलती है, शिमशा देखने को मिलती है। राइट बैंक ट्रिब्यूटरी में आपने याद रखना है कबानी, स्वर्णवती, भवानी, देन अमरावती, ये आपकी मेजर रिवर्स रहेंगी जो इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं। इसके अलावा राइट बैंक में नोयल को भी यहां पर ऐड कर लीजिए, इसमें दिखा नहीं रखा है, यहां कहीं आपकी ये नोयल रिवर भी आती है। यहां इसके मैप में कोई डाउट हो तो आप बताइए, अदरवाइज एक बारी मैं यहां पर ड्रॉ कर देता हूं। ये मान लीजिए ब्रह्मगिरी है, ये आपकी रिवर है मेजर। अगर यहां पर बात कीजिए सबसे पहले इस साइड ये आ गई हेमावती, कौन सी आ गई? हेमावती। अगर इस साइड यहां पर बात की जाए तो यहां आपको याद रखना है कि इस साइड तीन चार आपकी मेजर रिवर्स आती हैं, स्टार्टिंग फ्रॉम यहां से इस साइड से स्वर्णवती आ गई, नोयल आ गई, भवानी आ गई, अमरावती आ गई। यहां पर ड्रेन कहां पर करते हैं ये आपको पता होना चाहिए, लेफ्ट और राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो ये आपको मेजर इस रिवर के बारे में याद रखना है, starting from Brahmagiri draining into Bay of Bengal. यहां पर आपकी मेजर ट्रिब्यूटरीज कौन कौन सी रहती हैं ये मैंने आपको बता दिया। Now let us talk about यहां अपने को क्या याद रखना है। देखो ये चीज तो काफी क्लियर है कि कावेरी रिवर सिर्फ एक स्टेट से फ्लो नहीं करती, आपकी फ्लो करती है ये कहां से? तमिलनाडु से, कर्नाटका से, थोड़ा बहुत पार्ट केरला को भी टच करता है एंड थोड़ा बहुत पार्ट यूटी ऑफ पुडुचेरी को भी टच करता है। अभी फिलहाल दो स्टेट्स के बीच में प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, कर्नाटका एंड तमिलनाडु। शायद आपको पता हो मेघदत्तू, मेघदत्तू के बारे में सुना है? मेघदत्तू क्या है? मेघदत्तू पता है? मेघदत्तू ये एक प्रोजेक्ट है जो कर्नाटका गवर्नमेंट स्टार्ट कर रही है ताकि ड्रिंकिंग वाटर को प्रोवाइड कर सके ये बेंगलुरु को, बेंगलुरु वाले एरिया को क्या प्रोवाइड कर सके? ड्रिंकिंग वाटर। प्लस 400 मेगावाट की आपकी यहां पर एनर्जी भी जनरेट होगी। तो इसके लिए कर्नाटका गवर्नमेंट कुछ डाइवर्जन करना चाहती है वाटर का, और जिसको रजिस्ट कर रहा है आपका तमिलनाडु, जिसको रजिस्ट कौन कर रहा है आपका तमिलनाडु। Now if we talk about Mekedatu जो प्रोजेक्ट है ये कौन सी ट्रिब्यूटरी पे है, तो इसमें अर्कावती रिवर है शिमशा से आगे। यहां पर हमने शिमशा रिवर देखी थी ना, दैट इज शिमशा। तो ये आपकी ये जो रिवर देखने को मिल रही है दैट इज अर्कावती।
इस अर्कावती रिवर पे यहां पर आपका मेघदत्तू प्रोजेक्ट है, ये आपको याद रखना है। अर्कावती बेसिकली आपकी कहां पर, ये बेंगलुरु सिटी ये है, इसके जस्ट बगल में से यहां से निकल रही है, तो ये आपको याद रखना है। अर्कावती के ऊपर कावेरी रिवर की एक ट्रिब्यूटरी है अर्कावती, उसके ऊपर ये मेघदत्तू प्रोजेक्ट है। अब ये तो हमें पता लग गया कि ये प्रोजेक्ट की वजह से यहां पर प्रॉब्लम चल रही है। अब हमें पता होना चाहिए कॉन्स्टिट्यूशन में इसके बारे में क्या कहा गया है। तो एक आर्टिकल याद रखना, आर्टिकल 262, इसका क्लॉज 1 कहता है कि भाई parliament by law, parliament by law यहां पर कुछ कानून बना सकता है जिसके तहत इंटरस्टेट वाटर डिस्प्यूट को हम हैंडल कर सकते हैं। तो पहली बात तो यहां पर यह दी गई है कि भाई पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो कानून बना सकती है कि कैसे इंटरस्टेट वाटर डिस्प्यूट को हम सेटल करें। और पार्लियामेंट ने ऐसा कानून बनाया भी है। जब स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन हुई थी 1956 में, तो आपका एक रिवर बोर्ड एक्ट आया था 1956 का, और दूसरा आया था इंटरस्टेट वाटर डिस्प्यूट एक्ट 1956 का। ये दो आपके प्रावधान आए थे। अब यहां पर इसके तहत कहा कहा गया था कि एक बोर्ड बनाएंगे जो इंटरस्टेट वाटर को मैनेज वगैरह करेगा, रिवर को मैनेज करेगा, बट ऐसा बोर्ड अभी तक बना नहीं है। बात की जाए इंटरस्टेट वाटर डिस्प्यूट एक्ट की, इसके तहत हम ट्रिब्यूनल बनाते हैं, परमानेंट ट्रिब्यूनल्स नहीं है, टेम्परेरी है। अब इसमें कहा जाता है कि जैसे मान लीजिए कोई सरकार है, जैसे स्टेट गवर्नमेंट है तमिलनाडु की, इन्हें कोई प्रॉब्लम है तो ये सेंटर के पास जाएंगे और सेंटर इनकी गुहार पे ट्रिब्यूनल बनाएगा। अब 2002 में इसे अमेंड किया गया और यहां पर सेंटर को यह कह दिया गया कि आप एक साल के अंदर अंदर इस तरह का ट्राइब्यूनल बनाएंगे। उसके बाद दूसरी चीज यहां पर कही जाती है कि भाई इसका जो अवार्ड है that is final, इसको आप सुप्रीम कोर्ट में जाके चैलेंज नहीं कर सकते। बट बाद में लेटर ऑन आप अगर 2017-18 की बात करें तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई ऐसा कुछ नहीं है कि आप हमारे पास इसके लिए नहीं आ सकते। Supreme Court being an appellate court, तो यहां पर आप अपील कर सकते हैं किसी भी ट्रिब्यूनल के मैटर को, तो किसी भी ट्रिब्यूनल के मैटर को आप यहां पर चैलेंज कर सकते हैं। प्लस आर्टिकल 13, आर्टिकल 32 एंड 226 कहते हैं जी ये हमें पावर देते हैं जुडिशियल रिव्यू की, और ये जुडिशियल रिव्यू बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है, तो that's why यहां पर हमारे पास पावर है कि हम आपके इस जो भी ट्रिब्यूनल का फैसला होगा इसको सुन सकते हैं, मतलब इसके ऊपर फर्दर अपील कर सकते हैं। तो यहां पर आपको याद रखना है कि वैसे तो बाय लॉ यहां पर यह कहा जाता है, क्योंकि जो ये आपका आर्टिकल 262 है इसका क्लॉज 2 कहता है कि भाई जो पार्लियामेंट है बाय लॉ ये कर सकती है कि किसी भी कोर्ट की, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो या कोई और अदर कोर्ट हो, उसकी जुरिस्डिक्शन को रोक सकती है इस पर्टिकुलर मैटर में। और ऐसा किया भी था इन्होंने, बट यहां पर सुप्रीम कोर्ट कहता है कि ये भी ये बेसिक स्ट्रक्चर के अगेंस्ट जाता है। तो बेसिकली आप यहां पर अब देखते हैं कि you can appeal in Supreme Court. Tamil Nadu ने अभी अपील किया भी था, कल कल के न्यूज़पेपर में इसके बारे में एक आर्टिकल था। और अभी यहां पर यह कहा जा रहा है कि भाई लगभग 10, शायद 10 है या 15 है, एक बार चेक कर लेते हैं, चौबीस हजार क्यूबिक फीट पर सेकंड इतना पानी ये छोड़ेगा, जिसको लगभग यहां पर कहा जा रहा है 10 मैट्रिक टन है शायद, तो इतना पानी यहां पर रिलीज किया जाएगा। तो that is what we have to learn from this article. एक बारी इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करके देखिए। Gandikota Canyon of South India was created by which one of the following river? Supreme Court के पास जाएंगे फिर भी प्रॉब्लम, देखो प्रॉब्लम बात यह कि हम एक दूसरे के साथ किस तरह से एडजस्ट करते हैं। अब स्टेट्स आपस में ही नहीं एडजस्ट करेंगी तो कैसे काम चलेगा। जरा इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो। <clears throat> जरूरी नहीं है कि कावेरी पढ़ा है तो कावेरी के ऊपर ही क्वेश्चन होगा, पन्ने रिवर है और कावेरी रिवर का एक और नाम है that is pony river. ये देखो आंध्र प्रदेश में पन्नेर रिवर, इसका ये आपको असर देखने को मिलता है। तो these are the things that you have to remember. कोई डाउट हो यहां पर आप पूछ सकते हैं मेरे से अभी। हाँ जी, कोई डाउट है? बेसिकली जो प्रॉब्लम आ रही है, कुछ पानी कर्नाटका कम भी रिलीज कर रहा था, अभी एकदम से भी रिलीज कर दिया, उसके बारे में। कावेरी एंड कावेरी दोनों बस स्पेलिंग का डिफरेंस है और कुछ नहीं। पहले के से स्टार्ट होती थी स्पेलिंग, अब सी से स्टार्ट हो जाती है। तो ये यहां पर इसके बारे में भी, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन के बारे में भी मैंने बता रखा है। Now let us talk about Libya. Libya में अभी कुछ गन फाइट्स वगैरह देखने को मिल रही है। अब दो ग्रुप्स के बीच में, आर्म्ड ग्रुप्स के बीच में यहाँ पर राइवलरी चल रही थी, जिसकी वजह से ये घटना हुई और लेबनान की कैपिटल सिटी में ये घटना हुई है। तो let's see कौन कौन सी चीजें यहाँ पर हमें समझनी चाहिए। जैसे किसी भी एक पर्टिकुलर एरिया के बारे में क्वेश्चन बहुत बार अटेम्प्ट कर रखा है, अलीपो एंड मज़ार शरीफ आपको पता ही है, सही ऑप्शन में है। तो कुछ इस तरह से क्वेश्चन आता है तो हमें लोकेशन जाननी थोड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब त्रिपोली ये आपका मेडिटेरियन में खुलने वाला एक इंपॉर्टेंट इस एरिया का सिटी है, इसका कैपिटल सिटी भी है लीबिया का, जहां पर यह घटना हुई है। अब आपको आज होमवर्क में क्या करना है, देखो यहां पर आपको कई कंट्रीज देखने को मिल रही होंगी, Morocco, Algeria, Tunisia, Libya, Egypt. आपको at least west to east इनकी लोकेशन को थोड़ा देखना है और थोड़ा आसपास के एरिया की भी लोकेशन को देख लेना। कई बार यूपीएससी आपको like east to west, west to east, north to south, south to north ऐसी अरेंजमेंट करने को दे सकता है। तो आपको एटलीस्ट जो इनकी कैपिटल सिटीज है आसपास के एरिया की, आपको उनकी लोकेशन पता होनी चाहिए। Now if we talk about Libya, north में इसके मेडिटेरियन सी आता है। If we talk about western side, we have Tunisia, Algeria. Then south में आपकी दो मेजर कंट्रीज हैं, नाइजर अभी फ्रिक्वेंटली न्यूज में यहाँ पर कूप देखने को मिला है। Then Chad, Sudan frequently news में है, फ्रिक्वेंटली क्यों न्यूज में, यहाँ पर भी कूप देखने को मिल रहा है। Then Egypt. तो ये मेजर कंट्रीज है जो इसके आसपास देखने को मिल रही है। एंड माइंड it, इसके ऊपर क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा क्यों है? लीबिया न्यूज में, चाड न्यूज में, सूडान न्यूज में, इजिप्ट में अभी भारतीय प्रधानमंत्री जाके आए थे। तो ये चार सिटीज इसके मतलब कंट्रीज जो इसके आसपास देखने को मिल रही है फ्रिक्वेंटली न्यूज में है। तो that's why you should learn about it. And Mediterranean Sea, आप देखिए हर दूसरे या तीसरे दिन इस एरिया के बारे में क्वेश्चन मतलब आर्टिकल आ रहा है, जहां पर आपको ये बताया जा रहा है कि आज इस एरिया में कोई शिप डूब गई। जैसे मैंने आपको यहां पर <clears throat> लैम्पेदुसा आइलैंड के बारे में पढ़ाया था, ये सिसिली के साउथ में, और मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर लंगूरियन सी है, टेरेनियन सी है, आइनियन सी है, एजियन सी है। ये इन सीज के बारे में जब मैंने आपको बताया था तब मैंने कहा था कि ये एरिया इंपॉर्टेंट है। तो माइंड it, Mediterranean सी के ऊपर जो भी आपकी आसपास कंट्रीज हैं उनकी लोकेशन आपको पता होनी चाहिए, उनकी लोकेशन आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन उसके ऊपर आने की प्रोबेबिलिटी काफी हाई रहने वाली है। Is it clear? यहां तक कोई डाउट हो तो बताइए। हाँ जी, यहां तक कोई डाउट? बेटा पॉलिटिकल क्राइसिस इसलिए चल रहा है क्योंकि इकोनॉमी अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है। इकोनॉमी अच्छा क्यों नहीं परफॉर्म कर रही है? Because of Covid nineteen, and उसके बाद अगर आप देखें तो यूक्रेन रशिया क्राइसिस की वजह से। अगर इंडिया में अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ता रहा तो आने वाले समय में आप यहां पर भी बहुत से क्राइसिस देखोगे। द थिंग इज, गवर्नमेंट अभी इस चीज को समझ नहीं रही है। जो हम डेमोग्राफिक डिविडेंड कह रहे हैं ना, ये कब डेमोग्राफिक डिजास्टर में कन्वर्ट हो जाएगा आप उसका अंदाजा नहीं लगा सकते हैं। तो यहां पर जॉब क्रिएशन के ऊपर जो लाइक लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्रीज है उसके ऊपर गवर्नमेंट को फोकस करना चाहिए। अगर नहीं करेंगे तो 10 साल बाद आप हालात देख लेना, मैं रहूं या ना रहूं, आप होंगे तो आप, अरे कलयुग का कोई अंत नहीं है जोशी साहब। अगर आप अगर मैथोलॉजी के हिसाब से भी चलते हैं तो अभी तो हम कलयुग के मध्य में भी नहीं पहुंचे हैं, मध्य में।
अभी तो दुनिया के अंदर और हानि होनी बाकी है। गीता में कहा गया ना, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानि भवतु भारते, तो अभी धर्म की हानि और होनी है, उसके बाद वो आएंगे। Yes, Tunisia is a country. Now let us talk about windfall tax. Now if we talk about, this is just the like a tax which is imposed on a certain entity. For example, मैं एक कंपनी का मालिक हूं जिसका नाम है XYZ। इस कंपनी का काम क्या है, ये ऑयल बेचती है, तेल बेचती है। कौन सा ऑयल? चलो क्रूड ऑयल की बात कर लेते हैं। अब मैंने अपनी कंपनी में कुछ भी नया नहीं किया है, मतलब इन द सेंस कि कोई नई टेक्नोलॉजी नहीं लेके आया हूँ, कोई मैनेजमेंट में कुछ बड़ा डिसीजन नहीं लिया है, ऐसा कुछ नहीं हुआ है, मेरे पास कोई कॉन्ट्रैक्ट वगैरह भी इतना बड़ा नहीं आया है। मतलब कोई टेक्निकल चीज की वजह से आपकी कंपनी के अंदर कुछ प्रॉफिट नहीं देखने को मिल रहा है। सिर्फ और सिर्फ क्या हुआ कि कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स की वजह से, कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स की वजह से मेरी कंपनी का जो प्रॉफिट है वो मान लीजिए 20 टाइम इंक्रीज हो गया। कितना? 20 टाइम इंक्रीज हो गया। तो यहां पर ये गवर्नमेंट कहते हैं कि भाई ये तो तुमने कुछ काम तो किया नहीं, तुम तो फालतू का पैसा कमा रहे हो, तो आओ इसके ऊपर हमें एक टैक्स दे दो। इस प्रॉफिट को जो ये 20% मेरे पास प्रॉफिट आया इसे कहा जाता है विंडफॉल प्रॉफिट, और इसके ऊपर, इस प्रॉफिट के ऊपर जो टैक्स कलेक्शन करती है गवर्नमेंट, इसे कहा जाता है विंडफॉल टैक्स। अभी करंटली क्रूड ऑयल के ऊपर इंपोज किया गया है क्योंकि क्रूड ऑयल में एक्सटर्नल फैक्टर है रशिया यूक्रेन वॉर, जिसके कारण इसके जो प्राइसेस है वो इंक्रीज हो गए हैं। अब प्राइसेस इंक्रीज हो गए हैं तो गवर्नमेंट कहती है कि भाई तुम प्रॉफिट बेफालतू का कमा रहे हो, अब तुम प्रॉफिट अगर बेफालतू का कमा रहे हो तो इस प्रॉफिट पे आप हमें टैक्स दे दो। Is it clear? कोई डाउट है? कोई डाउट है यहां तक? कोई डाउट हो तो बताओ जल्दी से। इसके ऊपर लाइक मैंने यहां पर आपको पूरी डिटेल वगैरह दे रखी है एंड दिस इज इट. इससे ज्यादा अपने को और कुछ नहीं इसमें याद रखना है। देखो मान लो मेरी एक कंपनी है एक्स वाई जेड, इस कंपनी का कोई प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट में मैंने कोई चेंज नहीं किया, प्रोडक्ट सेम एज बिफोर है, बट हुआ क्या कि कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स के चेंजेस के कारण, मान लो एकदम से कोई बाहर ऐसी कोई अफवाह उड़ गई कि जिसके कारण बिना किसी बात के मेरे जो प्रॉफिट है वो इंक्रीज हो गया, मान लो 20 टाइम इंक्रीज हो गया। तो इस केस में गवर्नमेंट कहती है कि भाई ये तो तुम्हारा जो प्रॉफिट है ये तो सिचुएशन की वजह से आया है, तुमने ऐसा कुछ मेजर अपनी कंपनी के अंदर तो चेंज किया नहीं, ना प्रोडक्ट के अंदर चेंज किया, तो इसके ऊपर वैसे तो ये कहलाएगा विंडफॉल प्रॉफिट, बट इसके ऊपर जब गवर्नमेंट टैक्स लगा देती है तो इसे कहा जाता है विंडफॉल टैक्स।
अभी करंटली क्रूड ऑयल के अंदर ये चीज देखने को मिल रही है। क्रूड ऑयल में रशिया यूक्रेन वॉर के कारण ये चीज देखने को मिलती है। तो यहां आपको ये चीज याद रखनी है। Now if we talk about next important thing, हम आज पढ़ेंगे पॉवर्टी एस्टिमेट के बारे में। क्या कंजम्पशन बेस्ड जो आपकी पॉवर्टी एस्टिमेट है, क्या वो सही है या गलत है? पहले तो ये बताओ पॉवर्टी क्या होती है। अरे देखो क्या होता है कि ये अपनी सप्लाई डिस्टर्ब कर देते हैं। जैसे अभी अगर मैं बात करता हूं supply disrupt in the sense, मैं रशिया से तेल खरीद रहा हूं, रशिया से मैं तेल खरीद रहा हूं सस्ते में। अब ग्लोबल लेवल पे, वर्ल्ड मार्केट पे अगर जो पेट्रोल के प्राइसेस है वो क्या है, थोड़े रिलेटिवली हाई है, क्योंकि सप्लाई कर रखे इन्होंने कम। अब बाकी मार्केट में प्राइस हाई है, बट मैं रशिया से चीप पे खरीद रहा हूं, मैं सौ रुपए की चीज खरीद रहा हूं रशिया से, और आजकल मार्केट में रेट चल रहा है डेढ़ सौ, तो ये पचास रुपए मेरे को टेक्नोलॉजी की वजह से थोड़ी हो रहे हैं, ये तो गवर्नमेंट ने आपस में जो साझेदारी कर रखी थी उसकी वजह से है। तो इसके इस तरह की जो इनकम होती है that is windfall profit. Percent कितना है that is none of our matter, अपने को उससे फर्क नहीं पड़ता। आप यूपीएससी में चेक कर लेना, आज तक कभी परसेंटेज के ऊपर बात नहीं पहुंची है। हाँ, डेढ़ सौ रुपया देगा। Now if we talk about poverty, poverty is certain thing जहां पर आप ये देखते हैं कि इसकी कोई प्रॉपर डेफिनेशन नहीं है। अगर यूरोप की बात की जाए तो यहां पर कहा जाता है कि कोई इंसान अगर अपनी बर्थडे पार्टी नहीं दे सकता तो वो पॉवर्टी में आता है। अब आप इंडिया में आ जाओ ना, तो 50 से 60% लोग ऐसे हैं जो अपनी बर्थडे की पार्टी कभी देते ही नहीं। मेरे तो दोस्त खासकर ऐसे मेरे को देखने को मिल जाते हैं, वो कभी भी बर्थडे की पार्टी नहीं देंगे। तो that is क्या कहलाता है, यूरोप के हिसाब से तो ये भी पॉवर्टी है। कुछ यूरोपियन कंट्रीज के हिसाब से अगर किसी इंसान के पास खुद की कार नहीं है, खुद की कार नहीं है, तो वो भी पॉवर्टी के अंडर आता है। बट अगर इस डेफिनेशन की बात करें तो अगेन इंडिया की तो 50% पॉपुलेशन के पास कार है ही नहीं, 50 भी क्या, मोर देन 50, 60, 70% के पास कार नहीं है। तो अगर आप देखें तो ये भी पॉवर्टी की डेफिनेशन हमारे हिसाब से तो ठीक नहीं है। तो यहां पर आप ये समझ के चले कि पॉवर्टी की कोई फिक्स डेफिनेशन नहीं है। कुछ इसे मॉनेटरी टर्म में देखते हैं, यानी इन टर्म ऑफ मनी कि भाई एक एक्स अमाउंट, जैसे अगर आप वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के हिसाब से समझें तो लगभग एक डॉलर, मतलब एक पॉइंट सिक्स नाइन कुछ ऐसा डॉलर है, आप मान के चलें कि वन डॉलर के आसपास अगर कोई इंसान नहीं कमाता है एक दिन में तो उसे कहा जाता है कि वो बिलो पावर्टी आता है। मतलब कुछ मॉनेटरी फॉर्म में इसे देखते हैं और कुछ देखते हैं कंजम्पशन के बेसिस पे। जैसे आपने तेंदुलकर कमेटी सुनी होगी, सुरेश तेंदुलकर, नॉट सचिन, सुरेश तेंदुलकर कमेटी। ऐसी कमेटीज में कहा जाता है कि आप पर्टिकुलर कुछ एक्स अमाउंट ऑफ कैलोरीज नहीं खाते हैं तो आप बिलो पावर्टी आते हैं, मतलब आप बिलो पावर्टी आते हैं। तो यहां पर अगर दोनों चीजों को देखा जाए, पावर्टी की डेफिनेशन को देखा जाए तो कोई कॉन्क्रीट डेफिनेशन नहीं है, बट एक जिस चीज के ऊपर हम सभी शायद रजामंद हो सकें, एक डेफिनेशन आती है जब कोई इंसान अपनी बेसिक नेसेसिटी, बेसिक नीड इसको फुलफिल ना कर पाए, यानी कि रोटी, कपड़ा और मकान, है ना, इन तीन बेसिक नेसेसिटी को अगर कोई पूरा ना कर पाए तो उसे हम ये कह सकते हैं कि वो गरीबी रेखा के नीचे आता है। उसे हम क्या कह सकते हैं कि वो गरीबी रेखा के नीचे आता है। तो यहां पर आपको समझना होगा कि इसकी कोई कंक्रीट डेफिनेशन नहीं है। अब दुनिया में अलग-अलग मेथड्स को यूज किया जाता है। अब इसी तरह का एक मेथड है जिसके बारे में हम बात करेंगे, that is multi dimensional poverty index. अभी हाल फिलहाल में एक इंडेक्स रिलीज हुआ था, global multi poverty like multi dimensional poverty index 2023। इसको एक ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी है, इसने प्लस आपकी like national United Nation Development Programme UNDP, इन्होंने दोनों ने मिलके रिलीज किया था। अब इसके डाटा के अकॉर्डिंगली 2000 अगर हम 15-16 की बात करते हैं तो लगभग भारत की वन फिफ्थ पॉपुलेशन, कितनी, वन फिफ्थ, सताईस परसेंट के आसपास आपको ये देखने को मिलता था कि वो पावर्टी लाइन के नीचे आती थी, बट अब ये घट के 16% के आसपास आ गया है। अगर भारत के नीति आयोग की बात की जाए तो इसके डाटा में भी यही सेम चीज देखने को मिलती है। इसके डाटा में क्या कहा जाता है कि भाई भारत के अंदर जो पावर्टी है उससे हमने लगभग कितने twenty seven, two thousand two hundred seventy one million लोगों को बाहर निकाला है। ये कब की बात कर रहे हैं? पिछले 10 सालों की बात कर रहे हैं। ये मतलब अगर आप देखें मल्टी डायमेंशनल पावर्टी में अलग-अलग आपके लाइक पिलर्स होते हैं। ये पिलर्स किस तरह के होते हैं? जैसे health is one of the pillar, education is one of the pillar, living standards is one of the pillar. तो इनके बेसिस पे हम देखते हैं कि कोई इंसान पावर्टी में है या नहीं। अब जैसे अगर मॉनेटरी टर्म में लेते हैं हम, प्रॉब्लम क्या आती है, मॉनेटरी टर्म में लेते हैं, अगर मान लो मैं कहता हूं कि हजार रुपए से कम कोई भी इंसान अगर पैसा कमाता है तो वो पावर्टी लाइन के नीचे आता है। तो what about a person earning just fifty rupees और what about a person earning just एक हजार एक, and what about a person earning nine nine nine? क्या इन तीनों का पॉवर्टी लेवल सेम है? क्या इन तीनों का पॉवर्टी लेवल सेम है? देखो ये पर्सन तो एक्सट्रीम पॉवर्टी में है। अगर डेफिनेशन के हिसाब से देखा जाए, जो हम स्टैंडर्ड देख रहे हैं उसके हिसाब से ये एट अ मार्जिन, बट सरकारी डाटा में तो ये दोनों ही एक लेवल पे काउंट होंगे, तो that is not good enough. अगर बात की जाए ये एक रुपया एक्स्ट्रा कमा रहा है, एक हजार एक रुपया कमा रहा है, ये पॉवर्टी से ऊपर हो गया। But what about a person earning two lakh rupees a month और एक पर्सन हजार रुपए एक हजार एक कमा रहा है, तो क्या ये दोनों सेम लेवल पे हुए? अब यहां पर कई गवर्नमेंट स्कीम्स सिर्फ इस आंकड़ों के ऊपर डिपेंडेंट होती है, तो यहां पर आपको क्लियर पिक्चर नहीं मिल सकता कि कौन कितनी पॉवर्टी में है। तो इसको समझने के लिए हमने ये मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी को समझने की कोशिश की, जहां पर हम कहते हैं कि भाई नरिशमेंट एक फैक्टर होगा, चाइल्ड मोर्टेलिटी एक फैक्टर होगा, कितने साल लोग स्कूल में गए हैं ये एक फैक्टर होगा, कितना स्कूल अटेंड किया है ये एक फैक्टर होगा। इन फैक्टर के बेसिस पे देन वी विल डिसाइड कि भाई ये दस फैक्टर्स हैं, जैसे cooking fuel, sanitation, drinking water, electricity, housing, assets. इन दस फैक्टर्स में से जो मेजॉरिटी में फेल होगा उसको हम कहेंगे कि भाई वो पॉवर्टी में है। मान लो मोर देन वन थर्ड में वो फेल होता है तो हम कह देंगे एक्सट्रीम पॉवर्टी में। अगर फिफ्टी परसेंट में फेल हो रहा है तो उसको अलग देंगे। मतलब यहां पर कैटेगराइजेशन कर दी हमने पॉवर्टी की भी, तो इससे हमें एब्सोल्यूट नंबर पता लगता है, मतलब ये पता लगता है कि भी कहां कौन लाई कर रहा है। तो अगर आज से कुछ साल पहले की बात की जाए तो तब भी भारत ने काफी अच्छा परफॉर्म किया था। अगर बात की जाए दो हज़ार पाँच में, दो हज़ार पाँच की अगर बात की जाए तो दो हज़ार पाँच छह में और दो हज़ार पंद्रह के बीच में हमने लगभग अपने यहाँ पर पावर्टी को हाफ कर दिया था, जहां पर हम सत्ताईस पॉइंट पाँच परसेंट पे पहुंचे थे। That is also a good work done by the Indian government at that particular time. अब यहां पर आपको यह समझना होगा कि इंडिया की कई मेथोडोलॉजी है, जैसे सुरेश तेंदुलकर कमेटी के अकॉर्डिंगली, रंगराजन कमेटी के अकॉर्डिंगली। अब ये जो कमेटीज हैं, जैसे इसके अगर कैलकुलेशन को देखते हैं, जैसे यहाँ पर कंजम्पशन पैटर्न के ऊपर है, जैसे आप कितनी कैलोरीज ले रहे हैं उसके ऊपर बेस्ड इनका मेथड है, तब भी हम अगर देखें तो यहाँ पर बिटवीन दो हज़ार चार से पाँच से दो हज़ार ग्यारह तक हमने एक सौ सैंतीस मिलियन लोगों को पॉवर्टी से बाहर निकाला है। अगर रंगराजन कमेटी की बात करें तो महज दो तीन सालों के अंदर हमने छियानवे मिलियन यानी ऑलमोस्ट आपके छियालीस मिलियन हर साल हमने लोगों को पॉवर्टी से बाहर निकाला है। That is given in this article. And ये आप एज अ डाटा यूज कर सकते हैं इंट्रोडक्शन में जब भी पॉवर्टी को डिफाइन करना हो। तो इन एब्सोल्यूट टर्म अगर बात की जाए, इन कमेटीज के जो नंबर हैं जो ग्लोबल लेवल पे आपको नंबर्स देखने को मिल रहे हैं उससे अलग है, क्योंकि यहां पर अगर आप देखेंगे तो एब्सोल्यूट टर्म में हमने जो पॉवर्टी घटाई है उसके एस्टिमेट ग्लोबल लेवल से काफी अच्छे देखने को मिलेंगे। अब यहां एक बात कही जाती है कि नॉन इनकम डायमेंशंस के ऊपर हमें क्यों फोकस करना चाहिए। कहते हैं हमें कुछ और ऐसे भी डायमेंशंस देखने चाहिए, जैसे यहाँ पर आप कुछ डायमेंशंस के बारे में बात करते हैं that talks about the capability. अगर कोई इंसान स्कूल गया हुआ है, किसी के पास अच्छा स्कूल का लेवल है, तो बट ऑब्वियस है उसके पास कोई अच्छी जॉब उसे मिल सकती है। एग्जाम्पल देता हूं, लाइक आप अगर एक इंजीनियर हैं, मान लो आपको स्टार्टिंग में कम सैलरी मिलेगी, but when you generate this set of skills, आप काम को सीखने की कोशिश करते हैं, काम सीखते हैं, उसके बाद डेफिनेटली आप एक अच्छा पे स्केल हासिल कर सकते हैं। तो यहां पर यह कहा जाता है कि भाई अगर अगर टैप की बात करें, अगर कोई इंसान पढ़ा नहीं हुआ है तो उसका पॉवर्टी साइकिल में घूमना बहुत कॉमन है। जैसे एग्जांपल देता हूं, एक पर्सन है जो अभी लेबर कैटेगरी में आता है, डे वेजर है। अब इसकी जो इकोनॉमिक कंडीशन है, economic condition that is not good, जिसकी वजह से ये अपने बच्चों को पढ़ा नहीं पाया। अब क्योंकि बच्चे पढ़े नहीं तो अगेन वो क्या काम करेंगे, लेबर का ही तो काम करेंगे, एंड वो इसी सर्कल में घूमते रहेंगे। तो यहां पर हमें कैपेबिलिटी अप्रोच के ऊपर फोकस करना चाहिए, जहां पर हम ये देखें कि भाई किन किन चीजों से बेसिकली पावर्टी के ऊपर, मतलब हम उन चीजों को कैलकुलेट करें जिससे पावर्टी के ऊपर कुछ नेगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता है, मतलब पावर्टी को आप कम कर सकते हैं, उसके ऊपर हमारा यहाँ पे फोकस होना चाहिए। अब मेथोलॉजी को लेके कुछ कंसर्न भी है। देखो कंसर्न नंबर वन, अब कुकिंग गैस है या आपके कई और इसमें कुछ एंगल्स कवर किए गए हैं। कहते जी हर एक को इतना ज़्यादा क्रुशियल नहीं है, मतलब अगर आप देखें उनको कईयों को आप मेजर नहीं कर पाएंगे कुछ चीज़ों को, जैसे लाइक अगर आप बात करें कुछ चीज़ों को कैलकुलेट करना बहुत मुश्किल रहा होगा। यहाँ पर एग्जाम्पल दे देता हूँ, एक बारी हम जरा इसके डायमेंशंस पे चलते हैं। अब जैसे आप asset, housing, electricity, water drinking, ये सैनिटेशन, फ्यूल, अब कुकिंग फ्यूल को आप थोड़ा बहुत कैलकुलेट कर सकते हैं, बट ऑल ओवर इंडिया इसको कैलकुलेट करना थोड़ा मुश्किल है। आपने जितनों को कनेक्शन दिया है, हो सकता है उतनों में से सारे लोग उस कनेक्शन का इस्तेमाल ना भी करते हों। उज्ज्वला योजना में तो हमने बहुतों को कनेक्शन दिया है, तो यहां पर ट्रू पिक्चर मिलना हमारे लिए थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। Means when we talk about ना कि कैलकुलेशन, तो कैलकुलेशन थोड़ा वेरी कर सकता है। अब बच्चा स्कूल जा रहा है पर स्कूल जाके वो पढ़ता ही नहीं है, तो उसको आप यहां पर कैसे कैलकुलेट कर सकते हो? तो कुछ चीजों को कैलकुलेट करना मुश्किल है। तो यहां पर यह कहा जाता है कि भाई कुछ चीजें क्रुशियल है बट उन्हें कैलकुलेट करना मुश्किल है, उन्हें मेजर करना मुश्किल है, बट कुछ चीजें अननेसेसरी भी इसमें ऐड की गई हैं। तो यहां पर हमें उनके ऊपर फोकस करना चाहिए कि उन चीजों को मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी में उन इंडिकेटर्स को रिमूव करके कुछ और बेटर यहां पर हमें चीजें लेके आनी चाहिए। अब जैसे अगर हम बात करें, एक मेजर प्रॉब्लम है सेफ ड्रिंकिंग वाटर, बट आप इसमें इसका क्या रिलेशन है जैसे चाइल्ड मोर्टेलिटी के साथ, चाइल्ड मोर्टेलिटी के साथ इसका क्या रिलेशन है, उसको आप आप टू द पॉइंट मैच नहीं कर सकते। अब एक एग्जांपल है, जैसे ड्रिंकिंग वाटर है, ड्रिंकिंग वाटर अगर पोल्यूटेड होगा, सेफ नहीं है, तो लोगों को डायरिया होगा, बच्चों को लाइक स्कूल की छुट्टी करनी पड़ेगी, स्कूल की छुट्टी करनी पड़ेगी तो उनके लर्निंग आउटकम पे असर पड़ेगा, बट वो कितना असर पड़ेगा वो चीज़ तो हम कैलकुलेट नहीं कर सकते ना। तो यहाँ पर ऐसी चीज़ों के बारे में कहा गया कि भी ऐसे इरेशनल चीज़ों को आप लाइक छोड़े, और जो प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ती है, मतलब जो मल्टीपल इंपैक्ट जिसके देखने को मिल सकते हैं, जैसे ड्रिंकिंग वाटर, आप उनको ढंग से कैलकुलेट करें। जैसे ड्रिंकिंग वाटर का चाइल्ड मोर्टेलिटी से भी रिलेशन है, आप एजुकेशन आउटकम की बात करते हो उसके ऊपर भी उसका इंपैक्ट है, तो उसको ढंग से कैलकुलेट करना चाहिए। तो ये दो प्रॉब्लम्स इसमें बताई जाती हैं मेजरली मेजरली। तीसरी अगर हम बात करें कि और क्या प्रॉब्लम है, तो यहाँ पर कहा जाता है कि भाई नॉन इनकम इंडिकेटर्स की अगर हम बात करते हैं, चाहे आप एजुकेशन की बात करें, हेल्थ की बात करें, sanitation, drinking water, child mortality, इन सब में इनको लाइक अगर आप लाइक कुछ चैलेंजेस इनकम साइड से रहते हैं, आप पावर्टी के हिसाब से उसे देख सकते हैं, बट स्टिल कुछ चीज़ों के ऊपर आप ये देखेंगे कि प्रॉपर अगर हम इस लाइक इंडेक्स की बात करें तो उसके बारे में प्रॉपर डाटा हमारे पास अभी अवेलेबल नहीं है। आप कई सर्वेस के बारे में जान, जानेंगे, जैसे कंजम्पशन सर्विस सर्वे के बारे में बात करते हैं, न्यूट्रिशन के बारे में बात करें, तो कई सालों से वो कैलकुलेट ही नहीं हुआ है, तो वो एक प्रॉब्लम है। मतलब हमारे पास डाटा भी अभी इस समय ऑथेंटिक नहीं पड़ा है, तो ये भी एक मेजर प्रॉब्लम है। और इसके लिए कुछ एग्जाम्पल दिए जाते हैं, जैसे official data on consumption expenditure, ये 2011-12 की बात करें तो उससे कंपेयर कर, करते हैं हम, पर 17-18 में तो ये डाटा ऑफिशियली रिलीज ही नहीं हुआ, तो हाउ कैन यू से कि इंडिया में पावर्टी घटी है जब आपने डाटा ही नहीं रिलीज किया, तो यहां पर आप उस चीज को कैसे कह सकते हो कि वो ठीक है डाटा। दूसरी चीज यहां पर यह कही जाती है कि इसमें ऑल्टरनेटिव सोर्स को यूज किया जाता है, जैसे centre of monitoring Indian economy या पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे, ऐसे डाटा को यूटिलाइज किया जाता है, बट इसका कंक्लूजन टोटली डिफरेंट होगा जो यहां पर कंजम्पशन एक्सपेंडिचर डाटा था उससे। तो दो अलग चीज को, एप्पल और ऑरेंज को आप कंपेयर नहीं कर सकते हैं। तो यहां पर डाटा की insufficiency is one of the major problem, जिसकी वजह से यहां पर यह कहा जा रहा है कि भाई ये जो आप देख रहे हैं ना फिगर्स वगैरह, ये हाईली इन्फ्लेटेड है, मतलब काफी इसमें बदलाव हो सकता है, हो सकता है एक्चुअल फिगर को ये ना दर्शाते हैं। उसके अलावा कई जगह पर नेशनल अकाउंटिंग स्टैटिस्टिक्स या एनएसएस का डाटा यूज किया गया है, बट इन दोनों के डाटा में कहते हैं जमीन आसमान का फर्क होता है। क्यों? कहते हैं जी पहले इसके अंदर, मतलब इंडिया में नहीं, ऑल ओवर द वर्ल्ड इस डाटा में फर्क देखने को मिलता है। लास्ट टाइम अगर हम देखें तो 10% का 1970 में डिफरेंस था, जो बढ़कर अभी रिसेंट टाइम में ऑलमोस्ट 50% के आसपास पहुंच चुके हैं। और इनको अगर इन डाटा को दोनों को आप सेम पैमाने पर रखेंगे और उससे कैलकुलेशन करेंगे तो वो कैलकुलेशन ठीक कैसे हो सकती है। तो यहां पर इस बारे में भी मतलब जो डाटा डिफरेंस है उसको कहीं ना कहीं अक्यूमुलेट नहीं किया गया, इसके ऊपर भी यहां पर क्वेश्चंस उठाए जाते हैं। फिर यहां पर यह कहा जाता है कि पॉसिबल वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है।
कहा जाता है एक्सपेंडिचर बेस्ड मेथड आप यूज कीजिए, वेल एंड गुड है, एस्टिमेट इससे आप कहीं ना कहीं बेटर कर सकेंगे। बट उसके अलावा जो आप ले रहे हैं जैसे nutrition, health, education, quality of life, इन सबको भी प्रॉपर आप इंडिकेटर्स को मेजर कीजिए, तभी आप एक्चुअल में कुछ ढंग का कंक्रीट निकाल पाएंगे। इसके अलावा यहां पर कहा जाता है कि अप्रोप्रिएट डायमेंशंस को कवर कीजिए। अब इनकम साइड अगर आप इसको देखें, मेरे को एक चीज बताओ, हम हेल्थ के बारे में बात कर रहे हैं, एजुकेशन के बारे में बात कर रहे हैं, लिविंग स्टैंडर्ड के बारे में बात कर रहे हैं, बट क्या यहां पर कोई इनकम के बारे में बात हुई है डायरेक्टली? जवाब है नहीं। तो यहां पर यह कहा जाता है कि भाई वी शुड फोकस अपॉन कि कैसे इनकम फैक्टर को भी हम इसमें इंक्लूड कर सकें उसके बेसिस पे भी, क्योंकि इनकम का डाटा नहीं होगा तो बाकी चीजों के डाटा के हम क्या करेंगे। हम लाइक आप ये नहीं कह सकते कि टोटली एक तरह के डाटा के ऊपर यहां पर डिपेंड कर सकते हैं। We have to look upon multi dimensional की बात कर रहे हैं तो हर एंगल से, हर पॉसिबल वे से उसको कैलकुलेट करना चाहिए। तो ये चीजें यहां पर आपको याद रखनी है। तो लाइक लास्ट में ये कहा जाता है कि एक कॉमन मेथड को हमारे को डेवलप करने की जरूरत है जिसमें केयरफुली हम केस स्टडी डेवलप करें कि किन किन चीज़ों से पॉवर्टी के ऊपर इम्पेक्ट आता है, उनके ऊपर फोकस करके हम आने वाले समय के लिए इन डायमेंशंस को थोड़ा और ज़्यादा बेटर करें। तो यहाँ पर इस चीज़ में आपको इतना ही याद रखना था आर्टिकल में। नाउ किसी का भी कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं। Sir please explain external factor of these crude oil. External factor Ukraine war मैंने आपको बताया ना, one of the major reason है जिसकी वजह से सप्लाई चेन के ऊपर डिसरप्शन आया। अब कई बार ऐसा होता है कि आपने ओपेक के बारे में सुना होगा, ओपेक अपने प्राइसेस वगैरह को चेंज कर देते हैं, सप्लाई वगैरह को घटा देता है, तो उसका भी असर पड़ता है। एक्सटर्नल फैक्टर जैसे मान लो कोई मैंने सॉफ्टवेयर बनाया, अब एकदम से, या मैंने कोई सेमीकंडक्टर चिप बनाई है, एकदम से उसकी यूटिलाइजेशन बहुत ज़्यादा इंप्रूव हो गई, वो चिप बनाई है तो वो मेरी टेक्नोलॉजी है, उसके अंदर कोई प्राइस इंक्रीज होता है तो उसके ऊपर गवर्नमेंट टैक्स नहीं लगा सकती। But at the same time मैं जो चीज़ पहले बेच रहा था आज भी वही बेच रहा हूँ। जैसे मान लो मैं कॉटन की शर्ट बेच रहा हूँ, ये मान लो टी शर्ट बेच रहा हूँ, तो ये टी शर्ट सेम ही है, बट क्योंकि पीछे से कुछ चीज़ें हुई, कोई सप्लाई में डिसरप्शन आ गया, उसकी वजह से मैं प्रॉफिट कमा रहा हूँ, तो गवर्नमेंट उसको रिड्यूस करने की कोशिश करती है। देखो मैं इसको सारांश आपको ये देना चाहूंगा। देखो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स के बारे में बात की जाए तो गवर्नमेंट यहाँ पर बहुत सी चीज़ों के ऊपर फोकस करती है कैलकुलेट करने के लिए। जैसे हम हेल्थ के ऊपर फोकस कर रहे हैं, एजुकेशन के ऊपर फोकस कर रहे हैं, लिविंग स्टैंडर्ड्स के ऊपर फोकस कर रहे हैं। कहते हैं इन्हें कैलकुलेट करने के लिए आप जो डाटा यूज कर रहे हैं ना, that data is outdated. In data में बहुत सा प्रॉब्लम है बिकॉज आप एप्पल्स एंड ऑरेंजेस को कवर यहां पर मेजर कर रहे हैं। तो जो दो अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन के पास डाटा आ रहा है, आप उनसे कैलकुलेट कर रहे हो यहाँ पर पावर्टी को, तो उससे आपको एक्यूरेट पिक्चर इकोनॉमी की देखने को नहीं मिलेगी। ऑल्दो स्टार्टिंग में इस आर्टिकल में बताया जाता है कि कैसे आपने जैसे जो यूएनडीपी का डाटा निकला था उसमें आपने देखा ऑलमोस्ट सत्ताईस परसेंट से सोलह परसेंट पे पहुंच गई पावर्टी। साथ के साथ अगर तेंदुलकर कमेटी की कैलकुलेशन के हिसाब से देखें या आप लाइक रंगराजन कमेटी की कैलकुलेशन के हिसाब से देखें तो भी इंडिया में कहते हैं कि पावर्टी कम हुई है। हम भी इस बात को मानते हैं कि पावर्टी कम हुई है, बट एग्जैक्ट नंबर जितना आप क्लेम कर रहे हैं कि भाई 271 मिलियन लोगों को हमने पावर्टी से बाहर निकाला, हो सकता है ये इससे डिफरेंट हो। क्यों? क्योंकि पहली चीज जो डाटा यूज किया गया that is not up to the mark. यहां पर डाटा में कईयों में आपको लाइक लाइक डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं, वो चीज यहां पर प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। तीसरी चीज यहां पर कही जाती है कि भाई आप अगर इस चीज को ढंग से कैलकुलेट करेंगे ना, इस चीज को देखते हैं तो यहां पर आप कई चीजें देखेंगे कि जो इतनी ज्यादा नेसेसरी नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल आप कुकिंग गैस के ऊपर किस तरह से डाटा कलेक्ट कर सकते हैं। आपने उज्ज्वला स्कीम के हिसाब से बता दिया कि भाई नौ करोड़ लोगों को मैंने ये एलपीजी सिलेंडर प्रोवाइड किए हैं तो नौ करोड़ लोग इसे यूज कर रहे हैं, बट एक्चुअल में ग्राउंड रियलिटी इससे टोटली डिफरेंट हो सकती है। तो ये चीज यहां पर कही जाती है कि ये तीसरी प्रॉब्लम है। चौथी प्रॉब्लम ये है कि भाई जो एग्रीगेटिव आपका जो इंपैक्ट है, फॉर एग्जांपल ड्रिंकिंग वाटर है, ड्रिंकिंग वाटर आपकी हेल्थ के ऊपर भी इंपैक्ट लेके आता है, प्लस ये एजुकेशन के ऊपर भी इंपैक्ट लेके आता है, और प्लस आपकी इनकम के ऊपर भी इंपैक्ट लेके आता है। तो अगर इन तीनों के ऊपर इंपैक्ट आ रहा है तो वो एग्रीगेटिव इंपैक्ट जो है उसे कैलकुलेट करने की जरूरत है डाटा में, ना कि हम इन्हें आइसोलेटेड फॉर्म में या साइलोस फॉर्म में रखें। तो ये तीन मतलब चार, ये चार मेजर इसमें कमियां हैं। इसको दूर करने के लिए कहा जाता है कि भाई हमें एक प्रॉपर मेथडोलॉजी बनानी चाहिए जिसके लिए केस स्टडी, यानी हम वेरियस लेवल पे छोटे छोटे टुकड़ों में इस डाटा को कलेक्ट करें, अलग अलग लाइक मेथड्स का इस्तेमाल करके, उन मेथड्स के बेसिस पे जो बेस्ट सूटेड मेथड हो उसको हम यूज करें आगे फ्यूचर में। इसके ऊपर फोकस किया जाता है इस आर्टिकल में। तो ये आपको याद रखना है। किसी ने कहा कि सर प्रॉपरली एक्सप्लेन नहीं कर पाए, तो ये इसका सार है। वो डाटाज वगैरह बहुत ज़्यादा दे रहा था तो मे बी वो आपको थोड़ी प्रॉब्लम लग रही हो। Yes, that can be done. अभी तक तो मैंने क्वेश्चन नहीं दिखाया, ये पहले क्वेश्चन का आंसर वन किसने, बी किसने दे दिया? जरा देखो लीबिया किस किस के साथ बॉर्डर शेयर करता है।
अर्जुन बात ये है कि इंडिया में ना प्राइवेट सेक्टर अच्छे से डेवलप नहीं हो पाया। अगर मैं आपको आज की डेट में कहूँ कि भाई प्राइवेट सेक्टर में अगर जॉब अच्छी मिल रही होती, मतलब अगर हर एक को, जैसे इंजीनियर को जॉब इंजीनियरिंग करने के बाद दस हज़ार की जॉब ना मिलके बीस पच्चीस तीस चालीस हज़ार की जॉब मिल रही होती, तो बट ऑब्वियस है प्राइवेट सेक्टर का अगर खपत यानी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन काफ़ी अच्छा होता ना, तो लोग सरकारी नौकरियों की तरफ ना भागते। जस्ट दैट प्राइवेट सेक्टर अपना पार्ट नहीं प्ले कर पाया, इसी वजह से आज की डेट में भी लोगों में सरकारी नौकरी का क्रेज है। क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए। Algeria, Mali, Niger, Chad, Morocco किन के साथ हम बॉर्डर शेयर करते हैं? लीबिया, सॉरी, किन के साथ लीबिया बॉर्डर शेयर करते हैं? यहां पर मोरक्को तो आप निकाल ही दीजिए, चैड नीचे था, नाइजर था, हाँ जी चैड था, नाइजर था, माली था कि नहीं था? जयंत क्या बात होगी, क्या चीज का, किस चीज का रिप्लाई नहीं किया मैंने? पहले तो जयंत की बात सुन लूं मैं। आज कमेंट ज्यादा आ रहे हैं तो मेरे को पता नहीं लग रहा। जब मैं स्क्रीन पे देखता हूँ जयंत आपका कमेंट तब यही आ रहा होता है कि सर आप मेरा रिप्लाई नहीं कर रहे हैं, बट क्वेश्चन आप पूछ लो जल्दी से। मैं देख रहा हूँ स्क्रॉल करके, मेरे को ऊपर भी कोई आपका कमेंट नहीं दिख रहा है। अब एक मिनट रुक के, तो यहां पर ये तीन कंट्रीज याद रखना, थ्री आएगा, आंसर बनेगा B option. Next, windfall is design tax, the profit of company derives from the external sometime unprecedented event. Excise duty is a form of direct tax. Today excise duty applies only on petroleum and liquor. अरे मेरा ध्यान तो है अर्जुन, ये तो ठीक है। अब जरा इस चीज को बताओ जरा, इन दोनों में से कौन सी स्टेटमेंट गलत है, जल्दी से बताओ। क्या एक्साइज ड्यूटी डायरेक्ट है या इनडायरेक्ट टैक्स है? हाँ जी, एक्साइज ड्यूटी डायरेक्ट टैक्स है या इनडायरेक्ट?
तो फिर ये स्टेटमेंट गलत होगी, बाकी तो ये चीज ठीक है। तो यहां पर सिर्फ एक ही स्टेटमेंट गलत है, only one, that is second option. Main tributary of Kaveri river are Amaravati, Bhavani, Hemavati, Kabani. Kaveri basin is spread across Tamil Nadu, Karnataka, Kerala and Union Territory of Puducherry. Kaveri is interstate water dispute between this only. हाँ जी, करेक्ट पूछा गया है। अरे जरूरी नहीं है ये एम्बिट इंक्रीज हो जाती है। तो कावेरी रिवर का जो डिस्प्यूट है नॉट जस्ट तमिलनाडु कर्नाटका, बाकी जो स्टेट्स हैं वो भी इसमें कूद पड़ेंगी। तो यहाँ पर थर्ड स्टेटमेंट आपकी गलत होगी, बाकी दो ठीक हैं, तो आंसर बनेगा बी ऑप्शन। नेक्स्ट, विश्वकर्मा योजना। जयंत आपके कमेंट की वेट कर रहा था मैं। विश्वकर्मा योजना के बारे में ये क्वेश्चन जल्दी से। अब देखो इंडिविजुअल के स्किल और साइंटिफिक नॉलेज के ऊपर ये नहीं है तो गलत हो गया। For benefit of individual traditional tribal community के बारे में नहीं है, ये भी गलत हो गया। एंड ट्राइबल कम्युनिटी अगेन ये भी गलत हो गया। तो बचा क्या, ये पहला आपका स्टेटमेंट ठीक हो गया, तो आंसर बनेगा A option. Last question of the day. Jayant कहां रह गए हो? यहां पर दोनों स्टेटमेंट ठीक है, आंसर इज सी ऑप्शन। आज एक बार इस क्वेश्चन को देख लेना, स्क्रीनशॉट ले लो इसका। शाम को आठ बजे आज ग्रुप में चैट करते हैं, आज आपस में डिस्कस करते हैं, कोई प्रॉब्लम हो आपकी तो वहां पर आप एक्साइज ड्यूटी, देखो जैसे आपका कोई प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट के ऊपर जैसे अल्कोहल है, अल्कोहल के ऊपर जो टैक्स लगाया जा रहा है that is excise duty. Product के ऊपर लगा रहे हैं वो आपके ऊपर नहीं लग रहा है, तो that is not the direct tax. चलो नौ बजे, नौ बजे कोई एक बच्चा जिसके पास, किसी एक के पास तो ऐसा होगा जिसके पास मेरा नंबर मौजूद होगा, मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना कि सर नौ बज गए क्लास लेनी है आपने।
चलो लगता है आज जयंत नाराज होके चला गया। अनुराग कोई आर्टिकल ही नहीं आया है ताइवान के बारे में, अदरवाइज मैं कर देता। ग्रुप का नाम है नोट्स बाय विवेक शर्मा। बेटा प्रताप यहाँ पर नंबर दे दिया ना तो मैं रात भर सो नहीं पाऊंगा, तो नंबर तो यहाँ पर नहीं, कोई किसी ना किसी एक बच्चे को मैंने दिया होगा, इस ग्रुप में होगा कोई ना कोई तो होगा। चलो टेक केयर एवरीवन, बाय।